Hello everyone, welcome back to TCS PATHSHALA YouTube channel. कुछ कारणों से अभी हम लोग के कुछ वीडियोस आने के बाद वीडियोस नहीं आ रहे थे, but we will continue this. ठीक है, अब हम लोग यहाँ से फिर से स्टार्ट करेंगे। लास्ट वाले डिस्कशन में अगर आप जाएंगे, प्लेलिस्ट में देखेंगे तो we have completed until article 21। ठीक है, तो 21 जो राइट टू लाइफ की बात करता है वो हम आर्टिकल कंप्लीट कर चुके थे। ठीक है, एक ओवरव्यू मैं आपको यहीं से समझाता हूँ। तो आर्टिकल 21 जो डील करता है वो किसके बारे में है? Protection of life and personal liberty के बारे में है। इसका मतलब जिसे आप हिंदी में कहते हैं जीवन जीने की स्वतंत्रता। तो जीवन जीने की स्वतंत्रता में बहुत एक लाइक बहुत सिंपल इतना ही दिया है कि जीवन जीने की स्वतंत्रता। अब ये तो बहुत ही लाइक वाइडेंड कॉन्सेप्ट हो सकता है, क्योंकि किस बात से लाइफ अफेक्ट होती है ये चीज़ तो क्या कहते हैं समय समय पे लोगों के अलग-अलग विचार हो सकते हैं और ये हुआ भी। इसीलिए जिस तरह से लोगों को ये महसूस हुआ कि ये आवश्यक है, जैसे कुछ लोग को लगा कि अच्छी लाइफ जीने के लिए जो है वो डिग्निटी बहुत ज़रूरी होती है, तो डिग्निटी के बारे में सुप्रीम कोर्ट में रिट दायर की गई। तो फाइनली ये कहा गया हाँ, राइट टू डिग्निफाइड लाइफ भी जीवन जीने के अधिकार मतलब आर्टिकल 21 में आना चाहिए। In the same concept privacy की बात हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको भी इंटरप्रेट किया कि हाँ प्राइवेसी भी जो है वो इसके अंतर्गत आएगी। हरी ट्रायल, जैसे मान लीजिए किसी को गिरफ्तार कर लिया जाता है और उसे बहुत दिन बाद उसका ट्रायल रखा जाता है, मान लीजिए 5 से 10 साल लग जाते हैं उसको आप ये बताने में कि आप निर्दोष हैं, तो वो जो 10 साल का समय जाता है जिसमें उसको अपना करियर बनाना था, तो वो 10 साल का समय तो ख़राब हो गया। इसीलिए जितनी जल्दी पॉसिबल हो सके उतनी जल्दी उसको ट्रायल मिले, ये जो है स्पीडी ट्रायल का अरेंजमेंट होना चाहिए। और this is also related to article 21। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको लास्ट वाले वीडियो में डिस्कस किया था, वो सारी चीज़ें जो हैं वो आर्टिकल 21 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रेट करा है, उसको उल्लेख करके बताया है। ठीक है, उसका लाइक विश्लेषण किया है कि हाँ ये इसमें आएगा। और आर्टिकल 21 एक ऐसा आर्टिकल है जो पूरे संविधान में सबसे ज़्यादा बार व्याख्या किया गया है, मतलब इसका एक्सप्लेनेशन सुप्रीम कोर्ट ने सबसे ज़्यादा बार दिया है। ठीक है, तो ये बाकी डिस्कशंस हम लोग कर चुके थे, अब हम लोग यहीं से आगे बढ़ेंगे। आपको मैंने बताया था कि अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पे TCS PATHSHALA क्या कहते हैं यूट्यूब वो टेलीग्राम का चैनल है, वहाँ से आप इसको पा सकते हैं। ठीक है, और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगता है, आपको चीज़ें समझ में आती हैं, तो आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर किया करिए। This is what like gives moral to us कि हम लोग लगातार काम करते रहें। और लाइक और कमेंट ज़रूर कर दिया करिए, इससे पता लगता है कि आप इसे पसंद कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट स्लाइड में अगर बात करें तो एक आर्टिकल 21 का ए है, मतलब कि आर्टिकल 21 का ए। आर्टिकल 21 का ए जो है ये 86th constitutional amendment में जोड़ा गया, जो कि 2002 में जुड़ा था। ठीक है, याद रखिएगा, छोटे एग्जाम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं। तो 86th constitutional amendment में वैसे तो एक ये राइट टू एजुकेशन यहाँ पे जुड़ा है। आप मुझे बताइएगा कि 86th constitutional amendment में भाग चार में भी कुछ जुड़ा हुआ था। ठीक है, भाग चार नहीं, हम सॉरी, भाग चार के काम में, मतलब फोर ए में फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी कुछ जुड़ा था। क्या जुड़ा था आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो ये 86th constitutional amendment 2002 में एक नया पार्ट आर्टिकल 21 का ए जोड़ा गया। बात क्या थी मैं आपको समझाता हूँ। देखिए आर्टिकल 45 जो है ये डीपीएसपी में, मतलब डायरेक्टिव प्रिंसिपल में एक आर्टिकल है जिसके तहत एक से लेकर के 14 वर्ष तक के बच्चों की शिक्षा का प्रावधान था कि मतलब गवर्नमेंट जब भी सक्षम होगी, उसके पास रिसोर्सेज होंगे, तो वो यहाँ से लेकर यहाँ तक वन टू फोर्टीन जो है वो निःशुल्क शिक्षा की बात करेगी। लेकिन अब धीरे धीरे समय आया जब हम इतने आ, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ तो हम लोगों ने 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को, 6 टू 14 ईयर्स के स्टूडेंट को फ्री शिप एजुकेशन की बात की हमने। और उस जो आर्टिकल 45 में एक नीति निर्देशक तत्व था, वहाँ से 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों की शिक्षा का प्रावधान हम ले आए और उसे एक भाग तीन में आर्टिकल 21 का ए ऐड कर दिया गया। तो आपसे ये भी पूछा जाता है कि आ, किस आर्टिकल में था, तो आर्टिकल 45 में था डीपीएसपी में, जिसको हम लोगों ने फंडामेंटल राइट बनाया। और फंडामेंटल राइट कब बना? 2002 में बना, 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में बना था। ठीक है, तो 21 का ए डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं, आप इसे देख लीजिएगा कहाँ से कहाँ तक, सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के स्टूडेंट के लिए ये है। ठीक है, हाँ ये बात ज़रूर ध्यान रखिएगा कि though it was added by 2002, ये ऐड जो है वो 2002 में हो गया था, लेकिन ये 2002 में स्टार्ट नहीं हुआ, मतलब केम इनटू फोर्स नहीं हुआ, प्रारंभ नहीं हुआ। इसके लिए एक्ट बना एक 2009 में। ठीक है, 2009 में एक्ट बना और इसी एक्ट के अंतर्गत 1 अप्रैल 2010 से ये जो है राइट टू एजुकेशन स्टार्ट हुआ। तो 2009 का एक्ट है, 2002 में ऐड हुआ, 2009 में एक्ट बना एंड 2010 में it was in force. ठीक है, चलिए अगले uh, बात पे, अगले आर्टिकल पे चलते हैं and this is article number 22। तो अनुच्छेद नंबर 22 के अंतर्गत अगर हम लोग देखें तो इसके अंतर्गत जो है वो कुछ प्रावधान दिए गए हैं अगेंस्ट डिटेंशन। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर लिया जाए या डिटेन कर लिया जाए, ठीक है, गिरफ्तार कर लिया जाए, तो इसमें उस व्यक्ति को गिरफ्तारी के विरुद्ध कौन-कौन सी स्वतंत्रता है ये उसके आ, क्या कहते हैं आर्टिकल बताता है। तो डायरेक्ट हिंदी में आप कहते हैं गिरफ्तारी के विरुद्ध स्वतंत्रता।
अब मैं आपको बताता हूँ कि जो गिरफ्तारी होती है, मतलब कोई भी अथॉरिटी जब आपको डिटेन करती है, अरेस्ट करती है, तो वो दो तरह के डिटेंशन लेती है। एक तो पनिटिव, पनिटिव का मतलब है पनिशमेंट से रिलेट करिए, तो पनिटिव जो होगी मतलब आपने कोई क्राइम कर दिया है और उसके लिए आपको गिरफ्तार किया जा रहा है ऑन that basis, तो this is called as punitive detention. लेकिन आपने कोई क्राइम नहीं किया है, लेकिन आपके भविष्य में किसी क्राइम करने की आशंका है, इस बिहाफ पे, ताकि वो बाद में क्राइम आप ना करें, अगर आपको डिटेन कर लिया जाता है, this is called as preventive detention, ठीक है, निवारक निरोधक गिरफ्तारी। तो मतलब पहले से ही जो बाद में आपसे घटना होने वाली है उसको बचाने के लिए प्रिवेंट कर लिया जाता है, उन्हें डिटेन कर लिया जाता है। मैं इसका एक छोटा एग्जांपल आप लोग देखे होंगे, जब आपके यहाँ इलेक्शन होता है तो इलेक्शन में अगर कोई एक व्यक्ति जिससे ये होता है कि भाई ये इलेक्शन को ख़राब कर सकता है, तो उसे बुला करके कोतवाली या जो भी आसपास पुलिस महकमा होता है वहाँ पे बिठा दिया जाता है। If the election gets over शाम को, तो उसे छोड़ दिया जाता है। तो उसे प्रिवेंट किया गया ताकि वो क्या ना करे, वो कोई भी अपराध ना करे, ठीक है। अब ये एक बार में जब आप प्रिवेंटिव गिरफ्तारी होती है, so it can be for once three months maximum, ठीक है, तीन महीने तक हो सकती है। अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे इसके बारे में। तो प्रिवेंटिव या तो पनिटिव डिटेंशन होता है। तो प्रिवेंटिव मैंने आपको बता दिया कि प्रिवेंटिव डिटेंशन क्या होता है, किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकता है, ठीक है, बिना रीज़न बताए, उसे ये भी नहीं बताया जाएगा कि किस वजह से गिरफ्तार आपको किया जा रहा है, ठीक है। इतना ही नहीं, अब जब उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा तो उसे रीज़न नहीं बताया जाएगा। अब रीज़न नहीं बताया जाएगा तो कितने दिन तक मैक्सिमम ऐसा किया जा सकता है, वो मैक्सिमम थ्री मंथ्स के लिए डिटेन किया जा सकता है, ठीक है, बिना रीज़न बताए। अगर उसे थ्री मंथ से ज़्यादा के लिए गिरफ्तार करना है तो फिर उसे जो लोकल वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन होगा, जो अथॉरिटी होगी, ठीक है, वहाँ से परमिशन लेनी पड़ेगी कोर्ट से, और तब वो जो है तीन महीने के बाद भी उसको डिटेन कर सकता है। लेकिन एक बार में कितनी बार, तीन महीने के लिए आपको डिटेन किया जा सकता है बिना कारण बताए। आपको मुझे एक प्रश्न यहीं पे बताना है कि यदि किसी व्यक्ति को बिना कारण बताए गिरफ्तार कर लिया जाए और उसकी जानकारी उसको भी ना दी जाए और उसके परिजन को भी ना दी जाए, तो उसके घर वाले या उसके परिचित लोग सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में कौन सी याचिका दायर कर सकते हैं, ठीक है। पांच प्रकार की रिट जारी होती है, मतलब सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट इशू करते हैं, तो कौन सी रिट सुप्रीम कोर्ट अथवा हाई कोर्ट इशू करेगा ऐसे समय में, ठीक है, आप बताइएगा, और नहीं होगा तो हम लोग आगे डिस्कस कर ही लेंगे इसके बारे में। तो यहाँ पे कुछ बातें दी गई हैं कि आर्टिकल 22 जो है उसके अंतर्गत क्या होता है, जब आदमी कोई पनिटिव लॉ में गिरफ्तार होता है तो क्या होता है। तो पनिटिव लॉ में जब गिरफ्तार होगा तो गिरफ्तार करने के पहले उसको क्या बताना पड़ेगा, ग्राउंड ऑफ अरेस्ट, क्यों गिरफ्तार किया जा रहा है, और उसे लीगल प्रैक्टिशनर मतलब जो भी उसका वकील होगा उसको लेने की सलाह होगी, वकील से सलाह ले सकता है। और जब उसे गिरफ्तार किया जाएगा तो 24 घंटे के अंतर्गत वहाँ के मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा।
ठीक है, पनिटिव गिरफ्तारी में मतलब जो आपने अपराध कर रखा है। अब ये 24 घंटों में आने जाने का समय छोड़ा जाएगा कि जो भी नियरेस्ट मजिस्ट्रेट होगा वहाँ तक आपको ले जाया जाएगा और उसमें जो आने जाने का समय होगा उसको छोड़ करके मैक्सिमम 24 आवर्स में आपको अथॉरिटी के सामने रखा जाएगा। ये पनिटिव में है। लेकिन अगर मान लीजिए आपको प्रिवेंटिव डिटेंशन में गिरफ्तार कर लिया जाता है तो क्या होगा? तो मैंने आपसे कहा कि उसके लिए क्या होगा, आपको मैक्सिमम थ्री मंथ्स के लिए गिरफ्तार किया जा सकता है, ठीक है, जितनी जल्दी हो सकेगा, ठीक है, द वे पॉसिबल हो सकता है एक दिन में पॉसिबल, दस दिन में पॉसिबल, दो महीने में पॉसिबल, ठीक है ना, लेकिन जितनी जल्दी पॉसिबल हो सके उसे कारण बताना पड़ेगा, ठीक है, किस वजह से उसको क्या कहते हैं गिरफ्तार किया गया है ये डिस्क्लोज़ किया जाएगा और मैक्सिमम कितने दिन, दिन तक, तीन महीने तक एक बार में रखा जाना है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि जो भी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाएगा उसे जितना जल्दी होगा पॉसिबल उसे कारण बताना होगा, ठीक है। अब इसके बाद आर्टिकल आपने ट्वेंटी टू देखा, ट्वेंटी वन एंड ट्वेंटी टू पढ़ लिया। अब आर्टिकल ट्वेंटी थ्री आता है। ट्वेंटी थ्री के अंतर्गत क्या है? ट्वेंटी थ्री एंड ट्वेंटी फोर को चाहे तो आप एक साथ पढ़ लें। ट्वेंटी थ्री एंड ट्वेंटी फोर दोनों के अंतर्गत किसके बारे में चर्चा है? एक्सप्लॉयटेशन के बारे में, अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन मतलब शोषण के विरुद्ध अधिकार। देखो भाई तेईस और चौबीस में अगर मैं इसको ऐसे क्लैरिफाई करूं तो तेईस के अंतर्गत सबके शोषण की बात है, किसी का भी शोषण होगा तो वो तेईस के अंतर्गत आएगा। लेकिन जब चाइल्ड लेबर की बात होगी या चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों की बात होगी, उनके शोषण की बात होगी, तो ये it is in article twenty four, ठीक है। तो डायरेक्ट आप याद रखिएगा तेईस एंड चौबीस दोनों में एक्सप्लॉयटेशन का बात है। twenty three deals with all the exploitations while twenty four only deals with the child affairs, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है। आर्टिकल 23 के अंतर्गत कहा गया है कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ठीक है, और फोर्स लेबर मना होगा, मतलब आप ज़बरदस्ती किसी व्यक्ति से काम नहीं करवाएंगे, फोर्स लेबर नहीं करवाएंगे, और ह्यूमन की क्रय बिक्री नहीं होगी, आदमियों को बेचना, ठीक है ना। It was more popular like ancient times आप देखा देखा जाए तो uh, जो है ह्यूमन बींग्स का ट्रैफिकिंग नहीं होगा, ठीक है, उनको सेल और परचेज नहीं किया जाएगा। अब इसके कुछ पॉइंट्स हैं, आप देखिए। Article 23 prohibits traffic in human beings, ठीक है। बेगिंग मतलब आप किसी से ज़बरदस्ती भीख नहीं मंगवाएंगे, ठीक है, जिसे आप फोर्स लेबर भी कह सकते हैं, ज़बरदस्ती काम करवाना भी कह सकते हैं, ठीक है। और आ, ये सारी चीज़ें अगर आप करते हैं, ठीक है, so this will be punishable according to the law. तो ये क्या होगा, दंडनीय बात मानी जाएगी, ठीक है, इसके खिलाफ आपको दंड मिल सकता है, ठीक है। अब इसके साथ ही साथ आप यह भी देखिएगा, ये सारी बातें आप यहाँ पे इंक्लूड हो चुकी हैं जो पहले देवदासीज हुआ, मतलब दास हुआ करते थे, स्लेवरी का प्रथा जो चलता था, लोग गुलाम रखा करते थे ना, तो ये सब इन्हीं चीज़ों को रोकने के लिए किया गया था। आप सारे लोग जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशन जब हमारा बना तो उसके पहले के माहौल कितने ख़राब थे, तो उन सारी बातों को ध्यान में रखा गया था जो पॉसिबली उस समय हैपन हो रहे थे, राइट। तो आर्टिकल 23 आपने पढ़ लिया कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग नहीं होगी और फोर्स लेबर को मना किया गया है, ठीक है।
आर्टिकल 24 के बारे में अगर हम डिस्कस करें, ये छोटा सा डिस्कशन है, आप चाहें तो इसको कर सकते हैं 23 के बारे में ही वही चीज़ एक्सप्लेन की गई है जो मैंने आपको बताया है, ठीक है ना। तो एकदम सिंपल सा बात है। इसमें एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि यदि किसी एक व्यक्ति को आप आठ घंटे काम कराते हैं और उसकी जो मजदूरी है वो दो सौ रुपये होती है, तो अगर आप किसी से आठ घंटे काम करवा करके उसे एक सौ पचास रुपये दे रहे हैं तो this is also called exploitation, ठीक है ना। ये भी उसका एक्सप्लॉयटेशन माना जाता है। This is also under article 23, ठीक है। चलिए आर्टिकल 24 में अगर हम लोग डिस्कस करें तो मैंने आपसे कहा था प्रोविज़न ऑफ चाइल्ड लेबर, ये केवल 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों, मतलब 14 वर्ष से कम के उम्र के जो बच्चे होंगे, ठीक है, उन्हें किसी भी फैक्ट्री, ठीक है, किसी भी माइन, खदान या किसी भी हजार्डस एक्टिविटी, मतलब किसी भी खतरनाक जगहों पर उन्हें काम पर नहीं लगाया जाएगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ किया गया है। इसका मतलब ये है कि इसके अंतर्गत यह नहीं लिखा है कि उन्हें कहीं नहीं लगाया जा सकता, लेकिन it is specially mentioned कि उन्हें माइंस, फैक्ट्रीज या किसी भी डेंजरस जगह पे नहीं रखा जाएगा। अब यहीं पर एक 1986 में चाइल्ड लेबर प्रोविज़न एक्ट आया, ठीक है, 1986 में, ठीक है। इसके अंतर्गत कुछ डायरेक्शंस दिए गए कि कहाँ आप क्या कहते हैं बच्चों को नहीं यूज़ कर सकते, कहाँ पे उन्हें काम नहीं कर सकते, ठीक है। अब इसी समय अगर आप देखें तो 2002 में एक प्रोविज़न आ गया है जिसमें 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को कहाँ का शिक्षा का ज़रूरत है, मतलब उनको फंडामेंटल राइट हो गई उनकी शिक्षा, ठीक है। तो इस एक्ट के तहत ये सब मेंशन्ड है कि उन्हें पढ़ने दिया जाएगा, उन्हें किसी प्रकार से लेबर के लिए फोर्स नहीं किया जाएगा, काम उनसे नहीं करवाया जाएगा, ठीक है। So this was all about article 24। आप याद करिए 21 में हम लोगों ने जीवन जीने का अधिकार पढ़ा, 22 में हम लोगों ने गिरफ्तारी के विरुद्ध स्वतंत्रता पढ़ी, पनिटिव और प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में पढ़ा, 23 और 24 हमने अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन पढ़ा, ठीक है। 23 में कंप्लीट सब के बारे में बात की गई है, human trafficking and force labour को लेकर के, जबकि हम लोग article 24 we talk about child labour, ठीक है। Now we come to article 25 to 28, ठीक है। ये चौथे प्रकार की फ्रीडम है, uh, ये लिखा भी है, फोर्थ फ्रीडम है। हम लोग को कुल छः प्रकार की स्वतंत्रता मिल रखी है, ठीक है। तो फोर्थ जो है वो right to freedom of religion, मतलब आपका जो मर्जी करे, जिस मर्जी के आप रिलीजन को फॉलो करना चाहते हैं, वो इसके अंतर्गत आपको स्वतंत्रता प्राप्त है आर्टिकल 25 से 28 तक। हम लोग एक एक करके डील करेंगे। आर्टिकल 25 कहता है कि एक व्यक्ति जो है उसको अधिकार है, वो फ्री है, किसके लिए? उसका जो मन करे, फ्रीडम ऑफ कंसाइंस, मतलब आपका जो भी मन करे, जिस रिलीजन के प्रति आपकी श्रद्धा भाव हो, आप जिस रिलीजन को मानना चाहते हो, जिस भगवान की पूजा करना चाहते हो, you are free, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस, प्रोफेस एंड प्रोपागेट करने के लिए एकदम फ्री हैं, ठीक है। आप जिस भी रिलीजन को चाहते हैं उस रिलीजन को, यहाँ पे देखिए ढेर सारे रिलीजन के चिन्ह भी बने, आपको जो what ever you like आप उसे चूज़ कर सकते हैं एंड you can accept it, ठीक है। तो यही चीज़ यहीं यहाँ पे कहा गया है कि आपको प्रैक्टिस करने का मतलब जो भी चीज़ आपको आ, मानना है आप उस रिलीजन को मान सकते हैं। यहाँ पे दिया गया right to profess, right to practice and right to propagate. Right to profess का मतलब है कि एग्जैक्टली आप जो भी बिलीफ मानते हैं, ठीक है, उसको कह सकते हैं कि हम इस चीज़ को मानते हैं, इस चीज़ को नहीं मान सकते, you can declare it, ठीक है। जैसा भी आपको रिचुअल्स मानना है, जैसे पूजा पाठ करने हैं, जैसे आपको सेरेमनीज करनी है, तो वो सब आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसको प्रोफेस भी कर सकते हैं, लोगों से डिक्लेयर भी कर सकते हैं, और प्रोपागेट आप चाहें तो लोगों को उसको समझा भी सकते हैं। अगर लोग आपकी भावना से लाइक संग आप राजी होते हैं तो वो आपके रिलीजन को ज्वाइन भी कर सकते हैं, ठीक है। This is called like advertisement. तो आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, प्रोफेस भी कर सकते हैं, मतलब बता भी सकते हैं उसकी विशेषता, और प्रोपागेट भी कर सकते हैं, उसका प्रचार भी कर सकते हैं, दूसरों को बता सकते हैं, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखिएगा, मैंने आपको हमेशा कहा है कि फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है, तो इसके भी रेस्ट्रिक्शंस हैं। पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और हेल्थ के बेसिस पर इसे समाप्त भी किया जा सकता है। अभी हम लोग देख रहे हैं कि लाइक हेल्थ इशू कोविड नाइन्टीन चल रहा है, तो all the temples had been closed and still क्या कहते हैं कुछ अनलॉक किया गया, बट सीइंग the condition अभी देखिए तो साउथ में बहुत सारे ऐसे टेम्पल्स हैं which are not still open, ठीक है। तो इन सब ग्राउंड पे इन्हें कंटेन भी किया जा सकता है, ठीक है। चलिए, तो इसके बाद आगे डिस्कस करेंगे आर्टिकल नंबर 26, 25 हो गया, प्रैक्टिस, प्रोफेशन, प्रोपागेट कर सकते हैं। आर्टिकल 26 कहता है कि आप फ्री हो किसके लिए, मैनेज करने के लिए रिलीजियस अफेयर्स को। आप अपने धार्मिक मामले को अपने हिसाब से मैनेज करने के लिए फ्री हो। इसका मतलब क्या है, आप मर्जी करें तो इंस्टीट्यूट बना लो, आप उसके लिए एक संस्था बना लो, ठीक है, और उसमें आप दान दक्षिणा लो, वो आपका मर्जी है आप कैसे उसको मैनेज करते हैं, ठीक है। आपके मैटर जो रिलीजन का होगा उसमें कोई इंटरफेयर नहीं करेगा, आपके अपने ही लोग मिल करके उसको संभालेंगे, कैसे पूजा करना है, किस बात को मान्यता मिलेगी, किसको नहीं मिलेगी। So it is all your affairs, ठीक है ना, उस कम्युनिटी का जो इसको फॉलो करता है, ठीक है। आप मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी भी रिलीजन के नाम पे बना सकते हैं, ठीक है, और जैसे आप उसको चाहें वैसे एडमिनिस्टर कर सकते हैं, कौन देखेगा कौन नहीं देखेगा, मतलब government has no interfere in it. तो आर्टिकल 26 कहता है कि आप अपनी चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। रेस्ट्रिक्शंस वही सारी बातें दी गई हैं, ठीक है, कि कुछ चीज़ों पर आपको रेस्ट्रिक्शंस हैं, आप उसे भाई पब्लिक ऑर्डर की बात होगी, मोरालिटी या हेल्थ की बात होगी, तो इसे रोका जा सकता है, इन सारे अधिकारों को कंटेन किया जा सकता है।
चलिए आर्टिकल नंबर 25 के बाद अभी हम 25 से 28 के अंतर्गत ही कर रहे हैं। 25 में आपने कहा कि प्रैक्टिस, प्रोफेस और प्रोपगेट कर सकते हैं। 26 में आपने कहा कि अपने हिसाब से धार्मिक मामलों को आप मैनेज करेंगे। आर्टिकल नंबर 26 7 कहता है कि आपको टैक्स नहीं देना होगा, ठीक है। जो भी रिलीजन को आप प्रमोट करेंगे उसमें आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा, मतलब कर मुक्त होगा ये। तो यही चीज़ कहा गया है कि जब भी कभी रिलीजन का जो भी अफेयर्स होगा, पेमेंट्स होंगे, पैसे पैसे दिए जाएंगे, एक्सपेंसेस होंगे, it will not be covered under taxation, उसके अंतर्गत टैक्स नहीं लिया जाएगा। So this is article number 27, ठीक है। आप समझ के रखिए 25 में क्या था, 26 में क्या था, 27 में क्या था, ठीक है। फैक्ट के लिए कभी-कभी डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं। अब इसके बाद आर्टिकल नंबर 27 जब आपने पढ़ लिया तो लास्ट 25 से 28 था, 25 पढ़ा, 26 पढ़ा, 27 पढ़ा, and now we are on 28th article. इसमें क्या कहा गया है कि आपको फ्रीडम है, ठीक है, अटेंडेंस। अब देखो भाई, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि मान लो आपने हिंदू रिलीजन मान लिया तो जहाँ कहीं भी सभा हो रही होगी you you are compelled to go, ठीक है। आप फ्री हो, आप मन करे तो रिलीजियस सेरेमनी को, वर्शिप को अटेंड करो या मत अटेंड अटेंड करो, ठीक है ना। This is you on your wish, ठीक है। एक चीज़ और रखा गया है, ध्यान रखनी रखिएगा कि जैसे मान लीजिए कि इंस्टीट्यूशंस स्कूल हैं, तो स्कूल में बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं जो एक प्राइवेट संस्था या रिलीजन के द्वारा चले चलते हैं। मतलब तीन प्रकार के स्कूल हैं। नंबर एक जो है कॉलेजेस हैं जो कंप्लीट फंडेड बाई किसके लिए, स्टेट फंड है, ठीक है। तो कंप्लीट अगर स्टेट फंड करता है तो आप बताइए स्टेट तो राज्य हो गया और राज्य का कोई रिलीजन नहीं होता, तो इसलिए ऐसे स्कूलों में कोई भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं कि जिनमें स्टेट हेल्प करता है और वो एडमिनिस्टर किसके द्वारा किए जाते हैं, लोकल मतलब किसी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। और कुछ ऐसे होते हैं जो एडमिनिस्टर करता है स्टेट, ठीक है। तो जो स्टेट एडमिनिस्टर करेगा there is no like allowance, allow नहीं है कि आप वहाँ पे क्या करिए, रिलीजियस आइडियाज़ को प्रीच करिए। लेकिन अगर मान लीजिए उसको स्टेट ओन नहीं कर रहा है, गवर्नमेंट नहीं है वो पूरी तरह से, तो वहाँ पर आप पार्शियली जो है वो रिलीजियस दे सकते हैं। जैसे आप जानते होंगे कि बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जो क्रिश्चियन रिलीजन के ट्रस्ट द्वारा चलते हैं, तो वहाँ पे ये सब चीज़ें प्रमोट की जाती हैं, ठीक है। Though they are under state government, लेकिन उनका पूरा का पूरा फंडिंग जो होता है वो किसके द्वारा होता है, वो रिलीजन के द्वारा होता है। तो इसलिए क्या होता है, वो वहाँ पे पार्शियली उनके लिए अलाउ होता है, ठीक है। तो आर्टिकल 28 इसकी बात करता है। आर्टिकल 28 के बाद हम लोग बात करते हैं आर्टिकल 29 और 30, और जो आपकी पांचवी क्या है, स्वतंत्रता है, मौलिक अधिकार है पांचवा, ठीक है। आर्टिकल 29 और 30 फिर आपको समझिए, जैसे 23 और 24 समझा था वैसे ही 29 और 30 समझिए। ये आर्टिकल 29 और 30 को भी को ही हम लोग minority rights कहते हैं, क्योंकि ये किसके लिए है, माइनॉरिटीज़ के लिए है, अल्पसंख्यकों के लिए है। इसी को अल्पसंख्यक का अधिकार कहते हैं आर्टिकल 29 और 30 के अंतर्गत।
आर्टिकल 29 क्या कहता है कि जैसे मैं आपको ऐसे बताऊं कि संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार है, इसका मतलब है आर्टिकल 29 संस्कृति की बात करेगा, 30 जो है वो एजुकेशन शिक्षा की बात करेगा। अब किसकी शिक्षा? जो माइनर हैं, जिनकी संख्या कम है। तो आर्टिकल 29 क्या करता है, any section of the citizen residing in any part of India having a distinct language, script और culture of its own shall have the right to conserve the same. इसका मतलब कोई भी कम्युनिटी कहीं पर भी भारत की जगह पर रह रही है, उसे अपना सभ्यता, अपने संस्कार, अपने कल्चर को मेंटेन करने का अधिकार होगा। भले ही दस ही लोग बचे हैं उस कम्युनिटी में, लेकिन आ, उन पर अतिक्रमण नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए वो अपनी संस्कृति की रक्षा कर सकते हैं, आर्टिकल 29 कहता है। आर्टिकल 30 जो है it talks about कि आप अपने लिए क्या कर सकते हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की स्थापना कर सकते हैं। तो आर्टिकल 29 में कुछ और बातें हैं। कहा गया no citizen shall be denied admission into educational institution maintained by state. मैंने कहा कि अगर कोई इंस्टीट्यूशन स्टेट चलाता है, राज्य मतलब सरकार चलाती है, तो उसमें किसी भी अल्पसंख्यक को उसके कास्ट के बेस पे, उसके कल्चर के बेस पर मना नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। रिलीजन, कास्ट और लैंग्वेज के बेस पर मना नहीं किया जाएगा। He must be allowed to enter, ठीक है ना। तो इसलिए आर्टिकल 29 के अंतर्गत क्या कर सकते हैं, माइनॉरिटी का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट होता है, सुरक्षित होता है कि वो अपने कल्चर को सिक्योर कर सकते हैं और उन्हें कोई भी गवर्नमेंट जो पोजीशनड कॉलेज है वहाँ पर मना नहीं किया जाएगा एडमिशन से। आर्टिकल 29 के बाद आर्टिकल 30, ठीक है, कहा गया है कि माइनॉरिटी को जो है वो राइट है, मतलब जो अल्पसंख्यक है उनको अधिकार है कि इस्टेब्लिश करें, मतलब बना सकते हैं और उसका प्रशासन और उसे चला सकते हैं, किसे, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को। अब जैसे मानो कि किसी की लैंग्वेज जो है वो तमिल है, तो अगर मान लीजिए उसे उसी भाषा में पढ़ना है, किसी बोडो है, ठीक है, उनकी अलग जनजातियों की अलग भाषा है, तो वो अगर चाहें तो अपने इंस्टीट्यूशन ओपन कर सकते हैं और वो उसे चलाएंगे, ठीक है, and there shall be no interference, ठीक है। तो all minorities shall have the right to establish the administrate educational, सबको अधिकार होगा अपने स्कूल चला सकते हैं वो, ठीक है। और शैल जो स्टेट है ना वो डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा, मतलब उनमें भेदभाव नहीं करेगा कि हम इसको दान नहीं देंगे, हम इसकी मदद नहीं करेंगे, हम दूसरे कॉलेज की मदद करेंगे। तो स्टेट डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा और उन्हें अधिकार है कि वो क्या कर सकते हैं, वो इंस्टीट्यूशन खोल सकते हैं और शिक्षा का व्यवस्था कर सकते हैं। तो आर्टिकल 29 संस्कृति कल्चर और आर्टिकल 30 एजुकेशन, ठीक है ना। तो यहाँ पे यही चीज़ कहा गया है, compensation amount fix by the state for the compulsory acquisition of poverty and minority educational institution shall not restrict और abrogate the right guarantee to them, ठीक है। तो यही चीज़ कही गई है कि उनको किसी भी प्रकार से आप बायसनेस नहीं दिखाएंगे, मतलब उनको अलग नहीं समझेंगे और जैसा सरकार सबके साथ करती है they will be equally treated. तो आर्टिकल 30 यहाँ पे ख़त्म होता है, ठीक है। अगर आपको कोई चीज़ डाउट समझ में आती है, आपको लगता है कि चीज़ें क्लियर नहीं हुई, तो you can comment in the section, मैं उस चीज़ को और एक्सप्लेन करके आपको बता दूंगा, ठीक है। This I believe बच्चों की आपने क्लासेस करी हुई हैं, ठीक है, और एक बार वैसे जो नहीं भी क्लास किया है उसको भी ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। आप कोई भी बुक रेफ़र कर सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं, एंड जिन्होंने एक बार पढ़ रखा है उनके लिए ये बहुत ईजी होगा, ठीक है। तो ज़रूर आप कमेंट में ये बता दिया करिए कि सर आप तेज़ पढ़ा रहे हो, आप थोड़ा सा और एक्सप्लेन करो, ठीक है, और बेसिक्स से चलो, तो ये सब चीज़ें मैं कंसीडर करूँगा and do I do I I will follow this, ठीक है, ताकि अगले वीडियो में चीज़ें मेंटेन हो सकें। चलिए आर्टिकल थर्टी के बाद आप ध्यान रखिएगा कि आ, हाँ आर्टिकल थर्टी के बाद जो है आर्टिकल थर्टी वन जो है वो समाप्त कर दिया गया। आप मुझे बताएंगे किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा इसे समाप्त किया गया। मैं आपको बता दूं आ, कि आ, नहीं, मैं नहीं बताता हूं, आप ही मुझे ढूंढ के बताइएगा कि क्या था और कब समाप्त किया गया। इसके बाद थर्टी वन जब समाप्त हो गया तो आर्टिकल थर्टी टू आता है and this is very important article. Article thirty two वही आर्टिकल है जिसको बी आर अंबेडकर ने सोल ऑफ the constitution कहा, मतलब संविधान की आत्मा कहा है। इसके अंतर्गत संवैधानिक उपचार की बात की गई है, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ की बात की गई है, ठीक है। मैंने देखिए यहाँ पे मेंशन भी कर दिया है, बी आर अंबेडकर ने इसे क्या कहा, सोल ऑफ the constitution कहा है। देखिए आर्टिकल थर्टी टू और हाई कोर्ट जो है वो आर्टिकल टू टू सिक्स, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों आर्टिकल। हाई कोर्ट टू टू सिक्स के तहत और आर्टिकल थर्टी टू के तहत सुप्रीम कोर्ट को अधिकार है कि यदि कोई भी क्या कहते हैं प्रावधान या कैसे भी किसी के मौलिक अधिकार का हनन होता है या मौलिक अधिकार नहीं प्राप्त होता है तो वो इस दोनों आर्टिकल के तहत रिट जारी करेंगे। पांच प्रकार की रिटें होती हैं और उन रिट को जारी करके लोगों के मौलिक अधिकार की रक्षा करेंगे। ये रिट कौन सी है देख लीजिए, habeas corpus, mandamus, provision, certiorari and quo warranto. एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे क्या है ये। सबसे पहले हैवियस कॉर्पस, ठीक है, बहुत ज़रूरी है आप ध्यान रखिएगा। हैवियस कॉर्पस कॉर्पस का मतलब है to have the body before, मतलब टू प्रोड्यूस the body. क्या होता है कि जैसे मैंने आपसे डिस्कस किया था, किसी व्यक्ति को डिटेन कर लिया जाए और उसके बारे में कोई जानकारी ना दी जाए, प्रशासन ना दे, तो उसके परिजन या उसके जान पहचान वाले हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। Article thirty two supreme court, article two two six high court, और जाकर के बात बताएंगे। तो ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट जो रिट जारी करेगा वो हैवियस कॉर्पस का होगा और उस अथॉरिटी को जारी करेगा जिसने गिरफ्तारी की है कि आप उस व्यक्ति को हमारे साथ हमारे सम्मुख ले आओ, मतलब to have the body before me, to produce the body, कि आप दिखाओ कि आपने उसे गिरफ्तार किया था एंड is safe. तो इसलिए हैबियस कॉर्पस ये पहली रिट हुई, ठीक है।
तो इसके बाद जो हैवियस कॉर्पस आप पढ़ लीजिएगा, वही चीज़ें हैं जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है, ठीक है। तो ये पर्सनल लिबर्टी के खिलाफ एक रिट जारी करता है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों कर सकते हैं, ठीक है। नंबर दूसरा है मैंडामस। मैंडामस का मतलब परमादेश होता है हिंदी में, जिसका मतलब होता है I command, ठीक है। मैं आदेश देता हूँ, ये मेरा परम आदेश है। इसमें क्या होता है कि कभी-कभी क्या होता है, पब्लिक ऑफिशियल मतलब जनसेवक जो हैं वो अपनी ड्यूटी को परफॉर्म नहीं करते, ठीक है, और या तो परफॉर्म करने से मना कर देते हैं कि मैं नहीं करूँगा, ठीक है, जनता की सेवा उनका काम है लेकिन वो नहीं करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है, आप सुप्रीम कोर्ट जाएंगे कि भाई आपको आपके अधिकार नहीं मिल पा रहे हैं, तो जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट हैं वो उस अधिकारी को मैंडामस की रिपोर्ट, रिट जारी करेगा और उसे कहेगा कि I command you have to do this, ठीक है, what ever the matter is, तो वो कमांड करेंगे and this is called mandamus. तो दोनों रिट आपने देखी और दोनों न्यायालय जारी कर रहा है, मतलब कोर्ट जारी कर रहा है और किसको, ऑफिशियल को जारी कर रहा है, ठीक है। Welcome to the third, ठीक है, third one is provision. Provision का मतलब होता है निषेध अथवा मना कर देना या टू फॉरबिड, ठीक है। तो डायरेक्ट वर्ड पूछ लेता है प्रोविजन का मतलब क्या होता है, तो टू फॉरबिड या प्रोहिबिट कर देना, मना कर देना। अब इसमें क्या होता है, कभी-कभी क्या होता है ना कि एक कोई कोर्ट होती है और वो कोर्ट जो है वो अपने अधिकारों का दुरुपयोग कर रही होती है, मतलब वो या तो अपने दायित्वों का ठीक से निर्वहन नहीं कर रही होती है या तो अपने अधिकार से ज़्यादा के अधिकार को देख रही होती है, ठीक है। तो ये भी मौलिक अधिकार का हनन माना जाता है। तो आदमी जब कोई भी व्यक्ति वो जाएगा सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, तो जो भी कोर्ट होगी वो अपनी लोअर कोर्ट को, जैसे सुप्रीम कोर्ट अगर आ, क्या कहते हैं करेगी तो वो हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट को इशू कर सकती है रिट, लेकिन अगर हाई कोर्ट होगी तो वो केवल लोअर कोर्ट को हो सकता है रिट जारी करे। इसीलिए कहा गया अगर हाई कोर्ट कोई उल्लंघन करेगी तो आ, कौन जारी करेगा, सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए ये लोअर कोर्ट कोई उल्लंघन करती है तो कौन जारी कर सकता है, हाई कोर्ट या तो सुप्रीम कोर्ट, दोनों जारी कर सकते हैं। इसीलिए लोअर कोर्ट के नीचे कोई, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के नीचे कोई कोर्ट नहीं होती है, इसीलिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रिट जारी नहीं कर पाता है, ठीक है। तो क्या होगा कि वो जो हायर कोर्ट होगा वो लोअर कोर्ट को कहेगा कि प्रोहिबिट कर देगा कि तुम इस मामले की सुनवाई मत करो, ठीक है, स्ट्रिक्ट कर देगा, मतलब you have not to cross cross your limit and you have to suspend it like whatever you are hearing, ठीक है। तो प्रोहिबिट कर देगा। तो उच्च न्यायालय निचले न्यायालय को मना कर देता है तो प्रोहिबिट प्रोविजन रिट जारी करता है। अब उसके बाद कभी-कभी क्या होता है ना, जब न्यायालय, निचला न्यायालय बात नहीं मान रहा होता है और व्यक्ति जा करके कहता है कि सर ये अपने अधिकारों का दुरुपयोग कर रहे हैं, तो हायर कोर्ट क्या कहता है कि एक काम करिए, आप इस मामले को मेरे पास भेज दीजिए। मतलब हायर कोर्ट लोअर कोर्ट से कहेगा कि आप send that matter to the higher court, मतलब टू मी।
तो जब कभी देखिए केवल मना कर देना होगा तो प्रोविज़न की रिट होगी, लेकिन अगर मना करने के साथ साथ क्या करना होगा कि उस मामले को अपने पास इन्फॉर्म करने के लिए मंगा लिया लेना होगा, so this is called as certiorari. इसको आप बोलते हैं उत्प्रेषण, मतलब अपने पास मंगवा लेना, टू बी सर्टिफाइड और टू बी इन्फॉर्म्ड। उससे कहेगा कि मतलब let this, uh, case to be informed to us, ठीक है। हायर कोर्ट इशू करता है, लोअर कोर्ट को इशू करता है, ठीक है। क्या करने के लिए, जो भी पेंडिंग वाला केस है उसे, आ, क्या कहते हैं, हमारे पास भेज दीजिए। So this is all about certiorari and the last one is quo warranto. Quo warranto का मतलब होता है बाय what authority, अधिकार परीक्षा। मतलब अगर कोई व्यक्ति गलत तरीके से किसी पद को ग्रहण किया है और किसी को पता लगता है तो वो आर्टिकल 16 का उल्लंघन कर रहा है भाई, राइट टू, अ, अपॉर्चुनिटी, जो इक्वल अपॉर्चुनिटी वाली बात है उसको क्या कहते हैं, uh, उसका उल्लंघन कर रहा है। तो इसलिए उससे पूछा जाएगा कि by what authority you are sitting on this post, और अगर वो गलत तरीके से बैठा है तो he will be debarred, वो तुरंत उसे हटा दिया जाएगा। और if it explains in well way कि हाँ इस इस कारण से हम यहाँ पे हैं, then he will be on his position. तो जब कभी गलत तरीके से पद ग्रहण कर लिया जाए तो क्यू वारंटो होगा। पांच रिट हो गए, हेबियस कॉर्पस हो गया, नंबर दो मैंडमस हो गया, नंबर तीन प्रोविजन हो गया, नंबर चार सर्टियोरेरी हो गया, पांच क्यू वारंट हो गया। ये पांच रिट है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जारी कर सकती हैं, ठीक है। So this is all about article 32, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। आर्टिकल 32 के बाद थोड़ा सा बचा है, लेक्चर I hope लंबा हो रहा है, लेकिन फिर भी समझ लीजिए, ख़त्म ही कर देते हैं इसको। आर्टिकल 33 से लेकर के आर्टिकल 35 तक बहुत रेयर पूछा जाता है, बट इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपसे डिस्कस कर दे रहा हूँ। Article 32, uh, wait a moment, article 32 it talks about, 33 it talks about कि पार्लियामेंट को पावर है, ठीक है, कि वो Fundamental Rights को ना एब्रोगेट कर सकता है, मतलब कम कर सकता है। किसके? फोर्सेस के, पैरामिलिट्री के, ठीक है। अब देखो ये भी तो ह्यूमन बीइंग है, इनको भी हमारे जैसे अधिकार प्राप्त हैं, लेकिन जब ये लाइक वहाँ हो जाते हैं, इन फोर्सेस में हो जाते हैं, तो पार्लियामेंट डिसाइड करता है कि कौन सी मौलिक अधिकार आपको मिलेंगे, कौन से नहीं मिलेंगे, ठीक है। इसीलिए जितने मौलिक अधिकार हमारे पास होते हैं उतने फोर्स डिपार्टमेंट में जो भी लोग हैं उनके पास नहीं होते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल 33 कहता है पार्लियामेंट will decide कि how many fundamental rights are given to the, uh, officials, ठीक है। तो आर्टिकल 33 इसके बारे में बात करता है। आर्टिकल 34 कहता है कि अगर, अ, कहीं पर भी मार्शल लॉ लग गया, मार्शल लॉ मतलब यहाँ की सिचुएशन देख रहे हैं आप, मार्शल लॉ एक ऐसी सिचुएशन होती है जब कहीं पर बहुत ज़्यादा अराजकता हो जाती है या सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है, तो सेना का रूल दे दिया जाता है कि वो किसी भी जांच कर सकते हैं, अपने तरीके से नियम कानून लागू कर सकते हैं, ठीक है ना। तो कहीं पे अगर मार्शल लॉ लागू हो जाता है तो उस एरिया के जितने भी लोग होते हैं उनका सबका फंडामेंटल राइट क्या हो जाता है, रेस्ट्रिक्ट हो जाता है। आर्टिकल 34 कहता है। 33 कहता है कि सेना के फंडामेंटल राइट को रेस्ट्रिक्ट कर सकती है पार्लियामेंट। आर्टिकल 34 कहता है जहां मार्शल लॉ लगेगा वहां का सारा का सारा फंडामेंटल राइट क्या हो जाएगा, समाप्त कर दिया जाएगा, ठीक है ना। अब ये चीज़ें दी गई हैं, ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ मार्शल लॉ है, मार्शल लॉ का जो कॉन्सेप्ट है वो इंग्लैंड से लिया गया है, ठीक है। हालांकि मार्शल लॉ का जो डेफिनेशन है वो संविधान में नहीं दिया गया है, ये प्रावधान हम लोगों ने लिया है, संविधान में इसका डेफिनेशन नहीं दिया गया है, ठीक है। तो इसके बारे में ये कहा गया एक सिचुएशन है मार्शल लॉ जहाँ पर civil administration is run by the military. मैंने कहा कि वहाँ का सारा प्रशासन कौन चलाएगा, मिलिट्री चलाएगी, अपने तरीके से, ओन रूल अपने तरीके से चलाएगी, ठीक है। और इसीलिए वहाँ पर सारे के सारे ऑर्डिनरी लॉ क्या होते हैं, सस्पेंड हो जाते हैं और मिलिट्री लॉ लागू हो जाता है। तो Article 34 इसके डिस्कशन में है। Article 35 और लास्ट आर्टिकल है भाग 3 का, इसमें क्या कहा गया है, parliament makes law to give effect to certain specified fundamental rights shall vest only in the parliament non. हाँ, ये इंपॉर्टेंट है कि कोई भी कुछ ऐसे प्रावधान हैं Fundamental Rights को लेकर के जिसको केवल कौन पार्लियामेंट कर सकता है, स्टेट लेजिस्लेचर उसके बारे में कोई भी प्रावधान नहीं बनाएगा, ठीक है। तो आप इस बात को ध्यान रखिएगा। एक इंपॉर्टेंट बात मैंने यहाँ पे लिख रखी है कि अभी तक मैंने क्या कहा था कि रिट जारी कौन कर सकता है, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट, लेकिन पार्लियामेंट को अधिकार है अगर वो चाहे तो वो क्या कर सकती है, ऑर्डर दे करके Fundamental Rights के लिए रिट इशू करने का अधिकार किसको दे सकती है, लोअर कोर्ट को भी दे सकती है, ठीक है। किसके पास था, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के पास तो था ही, लेकिन अगर पार्लियामेंट डिसाइड कर दे तो कोई जिस भी लाइक क्या कहते हैं स्टेट गवर्नमेंट को वो कहेगी, वो स्टेट गवर्नमेंट रिट जारी कर सकता है, but if parliament decides finalises, ठीक है। So this was all about, ये कंप्लीट स्टोरी थी Article 21 से लेकर के 35 तक। कोई भी कंफ्यूजन तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बात कर लीजिए, बता दीजिए, ठीक है। I will try to mend it, I will try to solve it, ठीक है, as as much possible. So this is about third and will come to the further lectures, ठीक है। आपको अगर लेक्चर अच्छा लग रहा है तो आप कमेंट, सब्सक्राइब चैनल को कर लीजिए, नहीं किए हैं लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिए, ठीक है। Thank you very much, will meet in the next video. Thank you.